राम लंका विजय करने के पहले देवी का पूजन करते हैं। लंका जाने के पहले देवी को सौ कमल चढ़ाने का सोचते हैं। देवी आखिरी कमल हर बार चुरा लेती। तो निन्यानवे कमल चढ़ा चुकने के बाद राम सौवां कमल ढूंढते हैं, मिलता नहीं। तो राम सोचते हैं क्या करूं, पूजा छोड़ नहीं सकता, कमल तो निन्यानवे है, सौ नहीं है। तो फिर राम को याद आता है कि लोग मुझे कमल नयन कहते हैं। तो राम अपनी आंखें निकालने का आतुर हो जाते हैं, तो मैं आंख निकाल के देवी को चढ़ा दूंगा, सौवां फूल कमल का। देवी प्रकट होती हैं, राम को आशीर्वाद देती हैं, राम युद्ध जीतते हैं। जब श्री कृष्ण अवतार ले रहे थे, कंस श्री कृष्ण से पैदा होने वाले हर संतान को, तो श्री कृष्ण के जन्म के समय जब कंस आठवीं संतान को मारने के लिए आता है तो देवी महामाया रूप में उनको मिलती है। और जैसे ही कंस उनको पटकने वाला होता है, देवी अपने असली स्वरूप में आती है और कंस को बताती है कि तुझे मारने वाला जीवित हो चुका है। देवी जो है, देवी ही सब कुछ सार्थक करती है। देवी की ही शक्ति से संसार चल रहा है। शंकराचार्य जो शिव के उपासक हैं, नदी में फंस जाते हैं, देवी को इग्नोर करते हैं, नदी में फंस जाते हैं। नदी में फंसने के बीच में उनको पता चलता है कि शक्ति के बिना जीवन में कुछ हो ही नहीं सकता। शक्ति की आराधना बहुत जरूरी है। और तब जाकर के इस रियलाइजेशन के बाद जाकर के शंकराचार्य सौंदर्य लहरी की रचना करते हैं। तो चाहे शैव हो, चाहे वैष्णव हो, चाहे कोई हो, शक्ति के बिना कुछ हो नहीं सकता। यह बात युग की शुरुआत से लेकर के आज तक सत्य है, परम सत्य है। राजस के अधिष्ठात्री, रजस गुण के अधिष्ठात्री देवी। जब आप जिंदगी में कुछ चाहते हैं, प्रगति, उन्नति, धन, विवाह, संतान, मान, सम्मान, रजस गुण है, रजस के भीतर आता है चाहत, और देवी राजसी है। आपकी हर चाहत को, हर इच्छा को देवी पूरा करने का सामर्थ्य रखती हैं। भक्ति भाव से देवी के पूजन से कौन सी ऐसी इच्छा है व्यक्ति की जो पूरी नहीं हो सकती? हर इच्छा देवी के भक्ति भाव से पूजन के बाद पूरी होती है, अवश्य पूरी होती है। इस बात को नकारा नहीं जा सकता। जितने सुधीजन, जितने ज्ञानी जन हैं, सब इस बात को एक स्वर में मुक्त कंठ से स्वीकारते हैं। जब आप देवता की पूजा करते हो, भक्ति करते हो, तो क्या चीज होती है? आपको सही बुद्धि, सही ज्ञान, सही प्रकाश, सही डायरेक्शन मिलता है। दूसरा, आपको संसाधन उपलब्ध होते हैं। रावण से युद्ध लड़ने के लिए देवता राम को रथ देते हैं, संसाधन। और वहीं पर ऋषि आकर के राम को आदित्य हृदय का पाठ देते हैं कि सूर्य के इस स्तोत्र का पाठ करो, इस स्तोत्र का पाठ करने से विजय निश्चित होगी। क्या होगा? मारने की युक्ति मिलेगी, सहयोग मिलेगा। तो जिंदगी में आगे बढ़ने के लिए चाहे सहयोग चाहिए, चाहे बुद्धि, चाहे फैसला लेने के लिए ज्ञान चाहिए, या जीवन में भविष्य को देखने के लिए प्रकाश, रोशनी, गाइडेंस, देवता ही आपको उपलब्ध करा। ज्योतिष में कई प्रकार के उपाय हैं। उपायों को मुख्य तौर पे मैं तीन कैटेगरी में बांटता हूँ। ज्योतिष के उपाय, मुहूर्त, वास्तु, कुंडली मिलान। ग्रह को बलशाली करने वाले उपाय जैसे कि जेमस्टोन, जिससे ग्रह बलशाली होता है। इसके अलावा आयुर्वेदिक जड़ी बूटी का सेवन इत्यादि। और तीसरा है मंत्र जाप, स्तोत्र जाप। ये पहले दोनों प्रकार के उपाय, अच्छा मुहूर्त ढूंढना मुश्किल कार्य है। जेमस्टोन वगैरह का उपाय सिर्फ उसी ग्रह के लिए किया जा सकता है जो ग्रह अच्छा हो। कर्म से उत्पन्न होने वाली चीजें, बुरे कर्म से अच्छे कर्म से उत्पन्न होने वाले एक्सपीरियंसेस, उत्पन्न होने वाले योग को बदलने का सामर्थ्य केवल मंत्र और स्तोत्र में ही है। पुराने जन्म के कर्मों से छुटकारा दिला देती है, इस जीवन के कर्म संवार देती है, और जन्म जन्मांतर के किए गए पापों को संपूर्ण निर्मूल करके नए पुण्य का उदय करके व्यक्ति को उस पुण्य का भागी बना करके उसका जीवन जो बदलता है वो मंत्र और स्तोत्र है। और इसमें भी सबसे ज्यादा जिसका मंत्र और स्तोत्र तुरंत प्रभावी है वो है देवी। तो आज इस वीडियो में हम देवी के Argala Strotra की बात करें। अर्गला की मैं थोड़ा आपको महिमा बता दूं। कुछ ही ऐसे स्तोत्र हैं जिसमें देवता से कुछ मांगा जाता है। देवी की अर्गला शिव का चमकम। पूजन में संकल्प लेना बहुत आवश्यक है। अगर आप काम में पूजन कर रहे हैं, एक तो नित्य नैमित्तिक पूजन हुआ, रोज का पूजा पाठ है, या बिना संकल्प के भी। इससे क्या होता है, स्पिरिचुअलिटी का उदय होता है, सही राह मिलता है, देवता का सामीप्य प्राप्त होता है, भक्ति होती है। काम्य पूजन उसे कहते हैं जो किसी खास इच्छा से किया जा रहा हो, संतान पाने की इच्छा, नौकरी पाने की इच्छा, प्रमोशन पाने की इच्छा, जो भी है, काम्य कर्म है। काम्य कर्म में संकल्प लेना बहुत आवश्यक है। संकल्प में आप बताते हो मैं ये हूं, मेरा ये नक्षत्र है, मैं ये पूजन कर रहा हूं, देवी देवता इस वजह से।
तो जबकि आप अपनी बात बता देते हो कि हे प्रभु मैं आपका पूजन इसलिए कर रहा हूं, तो देवता आपकी इच्छा पूरी भी करता है। यह काम्य पूजन हुआ। स्तोत्र में यही दो स्तोत्र जिनकी मैंने अभी आपको बात की, इनको काम्य स्तोत्र कहा जाता है, जहां पर आप देवता से सीधे कुछ मांग रहे हो। और जब ये प्रार्थना सच्चे दिल से की जाती है, जब ये प्रार्थना संपूर्ण भक्ति भाव से की जाती है, जब जो चीज आप मांग रहे होते हो आप उसके हकदार भी होते हो, ठीक से एलिजिबल भी होते हो, तो देवी आपकी इच्छा अवश्य पूरी करती है। और इच्छा पूरी करने में देवी से बढ़कर कोई है ही नहीं। देवी का भक्त आपको कभी भी दुखों से घिरा हुआ नहीं मिलेगा। देवी का भक्त आपको कभी भी मारा मारा फिरता हुआ नहीं मिलेगा। Durga Saptashati साफ कहती है, त्वमाश्रितानाम ना विपन्नराणाम, तुम पर आश्रित रहने वाला जिंदगी में कभी विपन्न गरीब तो होता ही नहीं। तमाश्रितानाम ना विपन्नराणाम तमाश्रिताम ह्याश्रिताम प्रयांति, जबकि तुम्हारी जो पूजन करते हैं उन पे और लोग आश्रित होते हैं, तो स्वयं किसी पर आश्रित नहीं। तो जिंदगी में अपने आप को इतना बड़ा करना हो कि आप वो बरगद के पेड़ बन जाएं जिसके नीचे पशु पक्षी इंसान आगे आराम करते हैं, तो देवी ही आपको इंसान से महामानव, वृक्ष से Kalpavrishka बना सकती है। और उसमें भी Argala Strotra की महिमा अपरंपार है, क्योंकि Argala Strotra में देवी से इतनी चीजें मांगी गई हैं कि अगर आप इंसान, अगर आप अपनी बुद्धि से इतनी चीजें मांगना चाहोगे तो विवेकानंद की तरह ही दस बार प्रयास करने पर भी सब नहीं मांग सकते, क्योंकि बहुत ही चतुराई से अर्गला के लेखक ने मूल तौर पर रूपम देही, जयम देही, यशो देही, दिशो जही, इन चार बातों का बार बार जिक्र किया गया है। आध्यात्मिक अर्थ को छोड़ दें तो रूपम देही का मतलब है सुंदरता प्रदान हो, रूप, यौवन, सौंदर्य। और ये रूप, यौवन और सौंदर्य मेरे हिसाब से ये मतलब है कि मैं ऐसा बनूं कि लोग मेरे जैसा आचरण करें, मेरा लाइफ एग्जाम्पल भी सही मार्ग पर चलूं, लोगों के लिए आदर्श बनूं, जीवन ऐसा हो लोग मेरे जैसा बनना चाहे, ये आपको देवी देती। जयम देही, किसी भी प्रकार का कोई शत्रु हो, चाहे रोग हो, चाहे अपने भीतर की कमजोरी हो, चाहे इंद्रिय का दमन हो, या कोई परेशान कर रहा हो, उससे छुटकारा पाना हो, देवी आपको जीत देती। यशो देही, आपको जिंदगी में मान सम्मान धन दौलत मिलता है, प्रभाव बढ़ता है। दिशो जही, और जिस भी प्रकार का शत्रु है, चाहे शारीरिक आधि व्याधि है, मानसिक कमजोरी है, काम क्रोध लोभ मोह तृष्णा जैसी बीमारियां हैं या इंसान है, उससे छुटकारा दिलाती। यही नहीं, इसी Argala Strotra में मंत्र आता है, पत्नी मनोरमाम देहि मनोवृत्तानुसारणिम तारणिम दुर्ग संसार सागर से कुलोद्भवाम।
तो विवाह में जिनको बाधा हो, शादी नहीं हो रही है, शादी में समस्या चल रही है, Argala Strotra का पाठ बहुत ही फायदेमंद है इन सारी चीजों में। यही नहीं, देवी पार्वती के पूजन के लिए शायद ये इकलौता स्तोत्र है जो कि इतना पॉपुलर है। लक्ष्मी के पूजन के लिए इससे अच्छा कुछ हो नहीं सकता, क्योंकि इसमें तकरीबन वो सारी चीजें मांग ली गई हैं जो एक बार में बैठ करके इंसान तो नहीं सोच सकता। जिसने लिखा होगा, जिसने रचना की होगी, कोई महामानव होगा। महामानव नहीं तो देवी की कृपा तो जरूर होगी। जैसा मैंने पहले कहा, देवी की कृपा से तो आम मानव भी महामानव हो सकता। तो जो देवी का भक्त ही हो उसकी तो क्या ही कहना है भाई, उसके बारे न्यारे ना। कलयुग में कलौ चंडी विनायकों कहा है, तो कलयुग में चंडी और विनायक की पूजा करने से त्वरित फल का लाभ होता है, बहुत अच्छे फल का लाभ होता है, ऐसे फल का लाभ होता है जिसके लाभ की कल्पना ही नहीं की जा सकती। और दूसरा तंत्र का जो मार्ग है, Durga Saptashati मार्कंडेय पुराण से आती है। Durga Saptashati बंगाल से पॉपुलर हुए, बंगाल के तंत्र के बारे में तो दुनिया जानती है, बंगाल से पॉपुलर हुई। Durga Saptashati के श्लोक क्लिष्ट हैं। Durga Saptashati का एक एक श्लोक मंत्र है। मंत्र के जाप में उच्चारण की शुद्धता का बहुत ध्यान रखना। क्लिष्ट होने के कारण और उच्चारण की शुद्धता पे बल होने के कारण हर व्यक्ति सप्तशती नहीं पढ़ सकता। तो सप्तशती के साथ सप्तशती के षडंग आते हैं, छह अंग आते हैं सप्तशती के, कवच, कीलक, अर्गला और अंग भी आते हैं, प्रधान ग्रह से और ये सब। इनका पाठ करने से सप्तशती पाठ करने के जैसा ही फल होता है। और वैसे तो उच्चारण की शुद्धता का यहाँ पर भी ध्यान रखना है, लेकिन सप्तशती पढ़ने से थोड़ा रिलैक्सेशन है। और क्योंकि सप्तशती से छोटी है तो रोज भी पढ़ा जा सकता है, एक से अधिक मात्रा में भी पढ़ा जा सकता है। और तंत्र शास्त्र सीधा कहता है कि कलयुग में तंत्र सर्वसुलभ है। तंत्र का इस्तेमाल करने के लिए कोई भी जाति का, किसी भी जेंडर का कोई बंधन नहीं है। तंत्र तुरंत लाभ देता है, आशा से ज्यादा लाभ देता है। कलयुग में तंत्र सर्वोपरि है और तांत्रिक विधि से देवी देवता की जब पूजा की जाती है तो वो शीघ्र फलदायी होता है और कई गुना ज्यादा फलदायी। अतः जिंदगी में भले की चाहत रखने वाले को तो देवी का पूजन जरूर करना चाहिए और उसमें अर्गला तो अचूक बाण है। यही नहीं, खास करके स्त्रियों को देवी का अवश्य पूजन करना चाहिए अर्गला के द्वारा। स्त्रियों को हम लोग लक्ष्मी का रूप मानते हैं, लेकिन हर स्त्री शायद सौभाग्यशाली नहीं। तो अपने भीतर के सौभाग्य को जगाने के लिए हर स्त्री को सप्तशती का अवश्य पाठ करना चाहिए, खास करके वो स्त्री जिसको समाज परेशान कर रहा है, पीड़ित कर रहा है, उसको अपने भीतर की शक्ति को जगाने के लिए शक्ति का आलंबन लेना ही चाहिए।
और पुरुषों के लिए जैसा कि शंकराचार्य ने खुद कहा है देवी अपराध क्षमापान स्तोत्र में कि निरालंबो लंबोदर जननी कमी आमी शरण, कि उस इंसान की जिसकी कोई शक्ति नहीं है, जिसके साथ कोई खड़ा नहीं है, जो निरालंब है, उसका देवी के अलावा क्या सहारा। तो जो इंसान हर जगह से थक हार चुका है, जिसके साथ कोई भी नहीं खड़ा, उसके लिए इस कलयुग में सबसे शक्तिशाली एकमात्र संबल है, वो है देवी की आराधना। हर व्यक्ति को करना चाहिए। देवी की आराधना करने से आपकी कुंडली के सारे ग्रह अपने आप ठीक हो जाते हैं। देवी को छिन्नमस्ता का विशेष तौर पे कर्म फलेषु जुष्टाम शब्द से संबोधित किया गया है। इसका मतलब है देवी वह तत्व है जो कि कर्म के फल से आपको डिटैच कर सकती है, कर्म के फल को बदल सकती है, कर्म के फल को संपूर्ण तौर पर बदल देती है। किसी भी उपाय से ज्यादा मंत्र जाप और स्तोत्र पाठ जरूरी उपाय है, क्योंकि आप, हम हिंदू धर्म में ये मानते हैं कि वेद पुराण में लिखी हुई सारी बातें सत्य हैं। अब जब वेद या पुराण में कोई व्यक्ति, पुराण में विशेष तौर पर कोई व्यक्ति मुसीबत में फंसता है, जब पार्वती को शिव से शादी करनी है, जब सावित्री को अपने पति की जान बचानी है, तो वो देवता की आराधना करते हैं, स्तुति करते हैं। जब अर्जुन को जीतने के लिए अस्त्र चाहिए तो वो देवता की स्तुति करते हैं। जब राम को रावण पे जीतना है तो वो देवता की स्तुति करते हैं। स्तुति मंत्र के द्वारा करते हैं, स्तोत्र के द्वारा करते हैं। यही तरीका है उपाय का, फल प्राप्त करने का, जो कि हिंदू धर्म आज से नहीं हजारों सालों से कहता है। क्योंकि हजार सालों की साक्षी है, ऋषियों का वचन है, तो मंत्र स्तोत्र जब से बढ़ करके कोई उपाय हो ही नहीं सकता। अतः मैं अपने जब लोगों से बात करता हूं तो मंत्र जाप के उपाय, स्तोत्र जाप के उपाय, खासतौर पे स्तोत्र जाप के उपाय, क्योंकि मंत्र जाप में एलिजिबिलिटी, उच्चारण, दीक्षा, नियम बहुत सारे हैं। स्तोत्र जाप कोई भी कर सकता है, बिना दीक्षा के भी कर सकता है, थोड़ा रिलैक्स्ड होकर के भी कर सकता है। स्तोत्र जाप में विशेष तौर से अपने पूरे दस बारह साल के कैरियर में अब तक बहुत मैंने रिकमेंड किया लोगों को, उसके बहुत ही अच्छे फल, आशातीत लाभ उनको मिले। इस वजह से मैं इसको बहुत प्रोपगेट करता। अनुभव से निकली बात को इंसान प्रोपगेट करता ही है, इसलिए मैं इसको जो है कि प्रोपगेट करता हूं। और यहाँ इस सीरीज में मेरा मकसद यह है कि मैं आपको स्तोत्र पढ़ के सुनाऊं। पढ़ के सुनाने से क्या होगा कि आपके पास पुस्तक होगी, प्रिंट आउट होगा, आप मेरे बोलने से उसको देख लेंगे तो आपको उच्चारण पता चल जाएगा। बोलने से आप पेन से मार्क भी कर सकते हैं कि यहाँ यहाँ वर्ड ब्रेक कर रहा हूं मैं, तो वहां वहां आप ब्रेक कर सकते हैं। और उसको पंद्रह बीस पच्चीस बार सुनने से आपको याद हो जाएगा। फिर आप खुद भी पाठ कर सकते हैं। और जो पाठ नहीं कर सकते वो संपूर्ण भक्ति भावना से सुन ही सकते हैं, और सुन करके भी जो है कि आशातीत फल प्राप्त कर सकते हैं।
तो अब सीधा हम अर्गला की तरफ चलेंगे, मैं आपको पढ़ के सुनाऊंगा और इसके साथ ही मैं थोड़ा एक विधि भी मैं आपको शुरुआत में बता दूं। तो सबसे पहले आप इसको खाली कमरे में भी कर सकते हैं, मन में देवी का ध्यान करके खाली कमरे में भी पाठ किया जा सकता है। शरीर शुद्ध होना चाहिए, तो नहा वहां आपने लिया हो ये जरूरी है थोड़ा, नहीं तो मंदिर है तो मंदिर में अपना नॉर्मल धूप दीप बत्ती करने के बाद आसन पर बैठ करके आप इसको कर सकते हैं। कम से कम दो नवरात्र में तो करना ही चाहिए, नौ दिन है ना, विषम संख्या में पाठ करना है, एक तीन, एक पाठ, तीन पाठ, पांच पाठ, सात पाठ, रोज पाठ करें तो अति उत्तम। किसी भी प्रकार की समस्या हो, पूरे भक्ति भावना से अट्ठारह दिन दो नवरात्र पाठ कर ले व्यक्ति, उसके बाद क्या नहीं होता, निर्धन धनवान हो जाता है। जिसको पैसे की किल्लत थी उसकी हालत हो जाती है कि पैसा कहाँ खर्च करूं, जो चाहिए था सब ले लिया, अब समझ नहीं आ रहा क्या करूं, इच्छा सारी पूरी हो जाती है। बात ये होगी, ये ना हो कि आपकी इच्छा मतलब है ना, मतलब नॉन रियलिस्टिक हो गई। जब तक रियलिस्टिक रहती है पूरी होती रहती है, विवाह के मामले में तो रामबाण है। तो यहाँ पर अब आप अपने स्क्रीन के सामने अर्गला स्तोत्र को देख पा रहे होंगे। सबसे ऊपर लिखा है ओम अस्य श्री अर्गला स्तोत्र मंत्रस्य विष्णु ऋषि अनुष्टुप छंद श्री महालक्ष्मी देवता श्री जगदम्बा प्रीतये सप्तशती पाठंगत्वेन जपे विनियोगः। ओम अस्य श्री अर्गला स्तोत्र मंत्रस्य विष्णु ऋषि, विष्णु ऋषि बोलते हुए ललाट के बीच में हाथ लगाएं, सन फिंगर लगाना है आपको। अनुष्टुप छंद, छंद बोलते हुए मुख पे हाथ लगाएं, फिर मुख से छंद का उच्चारण करेंगे, है ना। ऋषि हमारे सर पे है, ज्ञान दे रहा है। श्री महालक्ष्मी देवता, देवता का हृदय में स्थान होता है, हृदय को टच करें। श्री जगदम्बा प्रीतिये सप्तशती पाठ अंगत्वेन जपे विनियोगः, ये बोलते हुए बाएं हाथ से एक चम्मच में पानी लेकर के दाहिने हाथ में डाल के वो जल या तो आप नीचे छोड़ेंगे या एक फूल लेकर के देवता को चढ़ा देंगे या थोड़े अक्षत लेकर के देवता को आप चढ़ा देंगे, ये विनियोग होगा। यहाँ पर अगला स्तोत्र में पहले कह दिया गया है श्री महालक्ष्मी देवता, अतः महालक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए विष्णु ऋषि, विष्णु जी के द्वारा कहा जा रहा है। अतः लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए, लक्ष्मी की कृपा का मतलब है धन चाहिए, पत्नी चाहिए, किसी भी प्रकार की सुख समृद्धि चाहिए, अर्गला स्तोत्र से बढ़कर के कोई उपाय। ओम नमः चंडिकाय, चंडिका को नमस्कार है, नमस्कार मंत्र, ओम नमः चंडिकाय बोलते हुए आप हाथ जोड़ेंगे, फिर आगे पाठ करना शुरू करेंगे। पाठ ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा नमोस्तुते। जय त्वं देवी चामुंडे, जय भूतार्ति हारिणी, जय सर्वगते देवी कालरात्रि नमोस्तुते। मधुकैटभ विद्रा विविधात्री वरदे नमः। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि दिशो जहि। महिषासुर निर्नाशी भक्तानां सुखदे नमः। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि दिशो जहि। रक्तबीजवधे देवी चंडमुंड विनाशिनी रूपं देहि जयं देहि यशो देहि दिशो जहि। शुंभस्यैव निशुंभस्य धूम्राक्षस्य च मर्दिनी रूपं देहि जयं देहि यशो देहि दिशो जहि। वन्दिताग्नियुगे देवी सर्वसौभाग्यदायिनी रूपं देहि जयं देहि यशो देहि दिशो जहि। अचिन्त्य रूपचरिते सर्वशत्रु विनाशिनी रूपं देहि जयं देहि यशो देहि दिशो जहि। नतेभ्यः सर्वदा भक्त्या चंडिके दुरितापहे रूपं देहि जयं देहि यशो देहि दिशो जहि। स्तुवद्भ्यो भक्तिपूर्वं त्वां चंडिके व्याधिनाशिनी रूपं देहि जयं देहि यशो देहि दिशो जहि। चंडिके सततं ये त्वामचर्यन्तीह भक्तितः रूपं देहि जयं देहि यशो देहि दिशो जहि। देहि सौभाग्यम आरोग्यं देहि मे परमं सुखं रूपं देहि जयं देहि यशो देहि दिशो जहि। विदेहि दुषितामनाशं विदेहि बलमुच्चकैः रूपं देहि जयं देहि यशो देहि दिशो जहि। विदेहि देवी कल्याणं विदेहि परमाश्रियं रूपं देहि जयं देहि यशो देहि दिशो जहि। सुरासुरशिरोरत्न निघृष्ट चरणे अंबिके रूपं देहि जयं देहि यशो देहि दिशो जहि। विद्यावन्तं यशस्वन्तं लक्ष्मीवन्तं जनं कुरु रूपं देहि जयं देहि यशो देहि दिशो जहि। प्रचंड दैत्य दर्पघ्ने चंडिके प्रणताय मे रूपं देहि जयं देहि यशो देहि दिशो जहि। चतुर्भुजे चतुर्वक्त्र संस्तुते परमेश्वरी रूपं देहि जयं देहि यशो देहि दिशो जहि। कृष्णेन संस्तुते देवी शश्वत भक्त्या सदांबिके रूपं देहि जयं देहि यशो देहि दिशो जहि। हिमाचल सुतानाथ संस्तुते परमेश्वरी रूपं देहि जयं देहि यशो देहि दिशो जहि। इंद्राणी पति सद्भाव पूजिते परमेश्वरी रूपं देहि जयं देहि यशो देहि दिशो जहि। देवी प्रचंड दोदंड दैत्य दर्प विनाशिनी रूपं देहि जयं देहि यशो देहि दिशो जहि।
देवी भक्त जनोदाम दत्तानंदोदये अंबिके रूपम देहि जयम देहि यशो देहि दिशो जहि पत्नीं मनोरमां देहिं मनोवृत्तानुसारिणीं तारिणीं दुर्ग संसार सागरस्य कुलोद्भवाम्। इदं स्तोत्रं पठित्वा तु महास्तोत्रं पठेन्नरः स तु सप्तशती संख्या वरमापनोति संपदाम। ओम। केवल इतना पाठ करना है। अंत में ये जो लाइन लिखी हुई है इसका पाठ नहीं करना। इसमें अगर ठीक से देखा जाए तो विशेष तौर पर यहां पर सातवें श्लोक में सर्व सौभाग्यदायिनी शब्द कहा गया है। तो किस्मत का सहयोग देने में, सौभाग्य देने में, नवम भाव नवमेश से जुड़े हुए समस्या को दूर करने में रामबाण इलाज है। सर्व शत्रु विनाशिनी, किसी भी प्रकार का शत्रु हो, भौतिक शत्रु हो, मानसिक शत्रु हो, रोग रूप रोग नामक शत्रु हो, कमजोरी नामक शत्रु हो, काम क्रोध लोभ मोह नामक शत्रु हो, उसको नाश करता है। उसके साथ में भक्ति पूर्वम त्वाम चंडिके व्याधि नाशिनी, अगले श्लोक में विशेष तौर से कह दिया गया किसी भी प्रकार की आधि व्याधि बीमारी कमजोरी हो उसको नाश करने में अर्गला बहुत बढ़िया काम करती है। सौभाग्य की फिर से बात की गई है कि देही सौभाग्यम आरोग्यम, सौभाग्य अच्छी किस्मत और आरोग्य अच्छा हेल्थ, परमम सुखम और बहुत सुख, अल्टीमेट हैप्पीनेस, सबसे ज्यादा सुख मतलब बिस्तर का सुख भी, नींद का सुख भी अर्गला आपको देता है, देवी आपको देती है। विदेही दुष्टाम नाशम, जो आपसे द्वेष रखता है, जो आपसे जलता है, जेलसी रखता है, उसकी जेलसी खत्म होती है। विदेही बलम उच्चकय, इस शब्द को बलम उच्चकय पढ़ना चाहिए, मतलब आपका जो बल है, जो स्ट्रेंथ है, वो उच्च हो जाता है, आपका बल और बढ़ता है, आपका प्रभाव, इन्फ्लुएंस और बढ़ जाता है। विदेही देवी कल्याणम, आपका कल्याण होता है जिंदगी में, जो चीज आपके लिए बेस्ट हो वो होनी शुरू हो जाती है, ठीक है। विदेही परमाश्रियम, और आपको श्री मिलती है, संपत्ति, धन दौलत, मान सम्मान आपको मिलता है। विद्यावंतम, विद्या मिलती है, तो विद्या में पढ़ाई लिखाई में जिन स्टूडेंट्स को दिक्कत हो रही हो, पूरी पूरी ना कर पा रहे हो, परफॉर्म अच्छा नहीं कर पा रहे हो, उनके लिए बहुत अच्छा है। यशस्वंतम, यश मिलता है, नेम फेम स्टेटस मिलता है। लक्ष्मीवंतम, माँ लक्ष्मी की कृपा मिलती है, वेल्थ मिलती है, ब्लेसिंग मिलती है। प्रचंड दैत्य दर्प घने, दर्प किसी को अगर आपको बुरा महसूस करा करके, आपको नीचा दिखा करके अगर किसी को बड़ा घमंड होता है, मजा चढ़ा दिया, तो ऐसे व्यक्ति का दर्प घमंड भी चूर होता है।
हिमाचल सुतानाथ संस्तुते परमेश्वरी, इस बात पर संकेत है कि श्री देवी पार्वती का, पार्वती जो कि चंद्रमा जिनको सिग्निफाई करता है ज्योतिष में, देवी पार्वती के लिए इकलौते कुछ चुने हुए स्तोत्रों में से एक है। तो चंद्रमा ठीक करने के लिए तो बहुत ही बढ़िया उपाय है। इंद्राणी पति सद्भाव पूजते परमेश्वरी, कहा गया है कि इंद्राणी का पति मतलब इंद्र जिसकी पूजा करता है, इंद्र लक्ष्मी की पूजा करता है। तो लक्ष्मी प्राप्ति के लिए जैसा कि मैं बार बार कह रहा हूं कि बहुत ही रामबाण इलाज है। और इंद्राणी को ज्योतिष में वीनस रिप्रेजेंट, तो शुक्र और चंद्रमा से जुड़े हुए किसी भी समस्या के लिए, शुक्र और चंद्रमा कमजोरी दूर करने के लिए, एफ्लिक्शन हटाने के लिए अर्गला बहुत बढ़िया है। पत्नी मनोरमा देही से पत्नी प्राप्ति के लिए, रिलेशनशिप प्राप्ति के लिए, शादी होने के लिए, शादी में होने वाली बाधा को दूर करने के लिए बहुत अच्छा है। और अंत में कहा हुआ है कि इदम स्तोत्रम पठित्वा तो महास्तोत्रम पठिन नरः, जो इस महान स्तोत्र को पढ़ता है स तु सप्तशती संख्या वर मापनोति संपदा। तो सप्तशती में जितने भी वर हैं, देखिए सात सौ श्लोक हैं, अगर हर श्लोक में एक भी वर हो तो Argala Strotra को, केवल Argala Strotra को पढ़ने से सात सौ प्रकार की डिजायरेबल चीजें, seven hundred types of best things, seven hundred type of desired things जो कि आदमी चाह सकता है अपनी लाइफ में, सात सौ प्रकार की ब्लेसिंग व्यक्ति को प्राप्त होती है। यह अर्गला की महिमा है। जिसको अपने जीवन में सौभाग्य चाहिए, लक्ष्मी की कृपा चाहिए, उसको अर्गला करनी ही चाहिए। अर्गला के अलावा कोई और चीज नहीं है। उपायों में अर्गला महा उपाय है। अर्गला के बारे में अगर अर्गला की महानता में बात करें तो पूरे दिन बात की जा सकती है, लेकिन मैं ये समझता हूं कि जो समझदार लोग हैं वो इतने इशारे से समझ गए।